आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही डिलीशियस matar paneer की रेसिपी, जो कि बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनाया है और बनाने में बहुत ही इजी है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप इसे कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। जिसके लिए मैंने 300 ग्राम्स Paneer ले लिया था, उसे अब हम टुकड़ों में कट कर लेंगे। अब हम Paneer में थोड़ी सी हल्दी पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे ताकि इससे Paneer जो है वो थोड़ा सा चटपटा लगे, फीका फीका सा ना लगे और फ्राई करते समय इसका कलर भी अच्छा आएगा। Paneer को मैंने हल्दी और नमक से कोट कर लिया, हल्दी नमक नहीं, सॉरी, हल्दी और मिर्ची से। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए पैन में मैंने थोड़ा सा तेल डाला है, थोड़ा तेल डाल के ही इसे फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा तेल में आप इसे फ्राई ना करें। अब सारे Paneer को मैं ऐसे सेलो फ्राई कर लेंगे। जब ये एक साइड से अच्छा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब आप इसे दूसरे साइड से भी कर लें। Paneer को आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा फ्राई कर सकते हैं, जितना आपको पसंद हो आप उतना फ्राई करें। बहुत लोगों को कम फ्राई पसंद होता है तो आप कम फ्राई भी कर सकते हैं और बहुत लोगों को बहुत ज़्यादा फ्राई होता है तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। बट मैंने इसे नॉर्मल फ्राई किया। ये देख सकते हैं Paneer में अच्छा सा लाइट गोल्डन कलर आ गया है तो इसे निकाल लेंगे। इसे ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, वरना Paneer हार्ड हो जाते हैं और फिर खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। तो आप Paneer को मैं सजेस्ट करूँगी कि इतना ही फ्राई करें। Paneer जैसे ही फ्राई हो जाए इसे हम निकाल लेंगे। और यहाँ मैंने प्याज, टमाटर और थोड़े से लहसुन लिए हैं, तो उसी तेल में हम इसको भी फ्राई कर लेंगे। ऐसे फ्राई करके जब हम बनाते हैं तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, एकदम बहुत ही जैसे ग्रेवी भी होती है, बहुत स्मूथ बनती है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो सारी चीज़ों को अच्छा सा हम फ्राई कर लेंगे। और ये देख सकते हैं प्याज बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, टमाटर लहसुन सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं। तो फटाफट से इसे एक प्लेट में निकाल के हम ठंडा कर लेंगे। आप इसे ठंडा करके ही पीसिए, वरना गर्मा गर्म में पीसेंगे तो हो सकता है कि जार आपका ख़राब हो सकता है। तो इसे हल्का सा ठंडा कर लें, उसके बाद पीसें। ये हमारा जो मिक्सचर था वो ठंडा हो चुका है, तो इसे ग्राइंडर जार में डालेंगे और इसका स्मूथ सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। और ये देख सकते हैं पेस्ट हमारा रेडी हो चुका है। तो फटाफट से हम सब्ज़ी बनाते हैं Paneer की। पैन में हम थोड़ा सा तेल और डालेंगे, दो तेज पत्ते डालेंगे, साथ में थोड़ा सा जीरा डालेंगे, काली मिर्च डालेंगे और जो भी खड़े मसाले आप पसंद करते हो आप डाल सकते हैं। मैंने थोड़ी सी दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची को ऐसे तोड़ के हल्का सा क्रश करके डाल दिया है। अब हम इसमें दो तीन सूखी लाल मिर्ची को ऐसे तोड़ के डाल देंगे। अब जो मसाले का पेस्ट बनाए थे उसे डाल देंगे। देख सकते हैं कितना स्मूथ सा पेस्ट बना के तैयार किया, इससे ग्रेवी खाने में अच्छी लगेगी। अब हम मिक्सर में थोड़ा सा पानी डाल के इसे निकाल लेंगे। बिल्कुल भी मसाले को वेस्ट नहीं करना चाहिए और ये लगभग सभी लोग करते हैं, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करते हैं। मसाले का जो एकदम मिक्सर के जार में पानी डाल डाल के निकाल लेते हैं, तो आप भी निकाल लीजिएगा। इसमें मैंने पानी थोड़ा सा डाल दिया और अच्छे से सभी चीज़ों को मिला लिया है। अब हम थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे, साथ में थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी kashmiri mirch powder डालेंगे और इसमें थोड़ा सा garam masala डालेंगे और साथ में matar paneer masala डालेंगे। अगर आपके पास matar paneer masala नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, कोई भी आप जो भी मसाला यूज कर सकते हैं वो डाल सकते हैं। अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और मसालों को हम तीन चार मिनट अच्छे से भुनने देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। मसाले जैसे ही अच्छे से भुन जाएं, ये देख सकते हैं तेल अलग होने लग गए हैं।
तो एक बार अच्छी तरीके से इसे चला लेंगे और मसालों से खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। यहाँ अभी तो फ्रेश मटर का सीज़न है तो इसमें फ्रेश मटर डाल रही हूँ। अगर आपके पास फ्रेश नहीं है तो आप फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम मटर के साथ भी दो तीन मिनट के लिए मसालों को और भून लेंगे, क्योंकि जितने अच्छे से भुनेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट निकल के आएगा, तो इसलिए आप मसालों को बहुत अच्छे से भुनें। और ये देख सकते हैं मसालों का टेक्सचर कितना अच्छा बिल्कुल दानेदार सा हो गया और मटर भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं हमारे। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। मैं यहाँ पे एक गिलास पानी डाल रही हूँ, यानी एक कप पानी डाल रही हूँ। और आपको जितना ग्रेवी रखना हो आप उतना पानी डाल सकते हैं। Matar paneer की ग्रेवी थोड़ी सी थिक होती है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं होती है, तो पानी का इस्तेमाल आप कम करें। मैंने एक कप से थोड़ा सा कम डाला है। अब हम ग्रेवी में अच्छी सी उबाल आने देते हैं। ग्रेवी में जैसे ही उबाल आ जाएगा अब हम इसमें Paneer डालेंगे, अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और ढक के हम इसे मीडियम लो फ्लेम पे तीन चार मिनट के लिए और कुक करेंगे। और तीन चार मिनट बाद ही हमारा बहुत ही टेस्टी सा Matar paneer तैयार हो गया था। तो लास्ट में थोड़ी सी फ्रेश हरी धनिया की पत्ती डालेंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ऐसे ही पाँच सात मिनट ढक के छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। और ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा Matar paneer बनके तैयार हो गया। आप इसे पूड़ी, पराठे, राइस किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे Like कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.